Hello dear all, welcome back. This is your chapter number two. तो इसमें हम अभी बेसिक सा डेफिनेशन पढ़ने जा रहे हैं कि potential difference होता क्या है। अब देखो, डेफिनेशन पढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ। एक होता है सोर्स चार्ज, जैसे कि हमने पिछले टॉपिक में भी पढ़ा था। तो सोर्स चार्ज हमारा बाई चांस अगर Q है और कहीं दूर अगर आपका एक प्लस का ही Q नॉट, आपको पता है यहाँ टेस्ट चार्ज बैठा होता है, ठीक है, ओके। अब ये जो टेस्ट चार्ज और ये जो सोर्स चार्ज यहाँ पे बैठे हैं, इनमें आपस में एक लगता है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन, ठीक है। तो एक हमेशा ELECTROSTATIC फोर्स लगती है, ठीक है, और इस केस में जो ELECTROSTATIC फोर्स है वो आप देख रहे होंगे, क्योंकि दोनों पॉजिटिव हैं तो इस सोर्स चार्ज यानी ये जो टेस्ट चार्ज हमारा होता है पॉजिटिव जैसा इसके अगेंस्ट में लगेगी। बिल्कुल सही बात है सर। तो लॉजिक वहीं से स्टार्ट होता है। सोर्स चार्ज टेस्ट चार्ज दो अगर रखे हैं तो आपस में ELECTROSTATIC फोर्स ऑफ रिपल्शन लगेगा, यानी ये इस टेस्ट चार्ज को कहीं दूर की तरफ फेंकेगा, ठीक है। लेकिन आपको जब इस CHAPTER में अभी यहाँ पे पढ़ना है तो सबसे पहले आपको एक चीज़ देखनी है। सपोज ये कोई पॉइंट ए है और ये कोई पॉइंट यहाँ पे मैं बी एज्यूम करता हूँ। तो अब होगा क्या, potential difference या ELECTRIC POTENTIAL क्या बोलता है, पहले हम potential difference को देख रहे हैं। इस पॉइंट ए से इस चार्ज को इस पॉइंट बी में लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एक वर्क डन करना पड़ेगा, है ना। अगर मैं चाहता हूं कि मैं इस चार्ज को यहाँ से उठा के यहाँ रखूं तो मुझे एक छोटा सा वर्क डन यहाँ पे करना पड़ेगा, और ये जो वर्क डन होगा वो इस ELECTROSTATIC फोर्स के अगेंस्ट में हो रहा है बेटा, है ना। ये भी आपको समझ में आ रहा है। तो अगर ए और बी दो पॉइंट हैं तो जो मुझे वर्क डन करना पड़ रहा है इस ए को बी तक लाने के लिए इस ELECTROSTATIC फोर्स के अगेंस्ट, तो इसी को बोला जाता है आपका potential difference, ठीक है। तो जब आप potential difference में इस डेफिनेशन में अभी आएंगे तो आपको रियलाइज होगा कि यहाँ पे क्या है। So potential difference is nothing, potential difference क्या है किन्हीं भी दो पॉइंट्स का जो electric field में, ये electric field में है तभी यहाँ पे ELECTROSTATIC फोर्स लग रहा है। तो जो potential difference है दो पॉइंट्स के बीच में जो कि electric field में होती हैं वो क्या होता है, जो अमाउंट ऑफ वर्क डन, जो हमें वर्क डन करना पड़ता है इस पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को, इस पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में लाने के लिए और अगेंस्ट द ELECTROSTATIC FORCE। ठीक है, तो ये थी इसकी डेफिनेशन जो हमने यहाँ पे भी देखी है। अब अगर आप यहाँ देखो तो POTENTIAL DIFFERENCE, आप क्या कर रहे हो, आप वर्क डन कर रहे हो ए से बी की तरफ आने में, तो जो POTENTIAL DIFFERENCE होता है आपको पता है ये इनिशियल पोजीशन है, ये फाइनल होती है, तो POTENTIAL DIFFERENCE is always the final position B है, क्योंकि आपको बी के पास आना है, माइनस द इनिशियल पोजीशन। तो ये POTENTIAL DIFFERENCE किसके इक्वल होता है, जो हम वर्क डन कर रहे हैं, जो हम वर्क डन कर रहे हैं किससे, पॉइंट ए को पॉइंट बी में लाने के लिए, इसको ए बी से भी रिप्रेजेंट किया जाता है, पर यूनिट चार्ज। तो इस यूनिट चार्ज को जब हम ए से बी लाने के लिए जितना भी वर्क डन कर रहे हैं उसी को बोला जाता है POTENTIAL DIFFERENCE। ठीक है, तो यहाँ पे आपको समझ में आया होगा इस फॉर्मूले में POTENTIAL DIFFERENCE हुआ क्या, भाई ए में कोई और पोटेंशियल था, बी में कोई और POTENTIAL DIFFERENCE है। तो जब आप इसको उनको POTENTIAL DIFFERENCE देखना है तो सिंपल सा बात है, तो work done upon unit charge के हिसाब से ही ये चलेगा। ठीक है, अब अगर मैं बात करूँ यहाँ पे फर्दर, तो ये तो हुआ POTENTIAL DIFFERENCE की कहानी। अब हम चलते हैं आगे, अगर आपको डेफिनेशन यहाँ पे क्लियर है बेटा तो अब हम आगे मूव कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन एक दो चीज़ों का ध्यान आपको रखना पड़ेगा, और पहला पॉइंटर जिस चीज़ का आपको यहाँ ध्यान रखना है वो ये है, जो ये टेस्ट चार्ज होगा, ये जो टेस्ट चार्ज आपका होगा ये बहुत स्मॉल होना चाहिए। पहला कंडीशन क्या है, इस टेस्ट चार्ज को बहुत स्मॉल होना चाहिए, क्योंकि अगर ये बड़ा हो गया तो जो भी आपका सोर्स चार्ज है और इसमें अगर ये साइज बहुत एक जैसे हो गए तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है आपका POTENTIAL DIFFERENCE का वो खराब हो जाएगा, यानी वो बिगड़ जाएगा। तो हमें वही चीज़ अवॉइड करनी है। प्लस हमें एक चीज़ और ध्यान रखना है, जो भी हम वर्क डन यहाँ पे अप्लाई करेंगे, अब वर्क डन अगर कर रहे हैं तो डेफिनेटली एक फोर्स अप्लाई होगा। ठीक है, तो ये जो फोर्स हम अप्लाई करेंगे वर्क डन करने के लिए, ये बहुत ज़्यादा फोर्स नहीं होनी चाहिए। मतलब जो फोर्स लग रही है हमारी एक्सटर्नली, ये जो हम एक्सटर्नली फोर्स लगाएँगे अगेंस्ट किसके, आपके ELECTROSTATIC FORCE के, तो इन दोनों फोर्सेस में बहुत डिफरेंस नहीं होना चाहिए, बहुत डिफरेंस नहीं होना चाहिए, ये बिल्कुल सेम होना चाहिए। और ये जो फोर्स लगेगी ये बस एक बैलेंसिंग फोर्स होनी चाहिए। ठीक है, तो बैलेंसिंग फोर्स होनी चाहिए, जितना ELECTROSTATIC लगा इतना ही वर्क डन लगा, थोड़ा थोड़ा लगा, धीरे धीरे मूव किया, तो जिसकी वजह से सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वर्क डन करते टाइम कोई भी एक्सेलरेशन नहीं होना चाहिए इस टेस्ट चार्ज का।
No acceleration of test charge. ये जो हमारा टेस्ट चार्ज है इसका एक्सेलरेशन नहीं होना चाहिए। ये नहीं है कि ये कहीं पे भाग रहा है, है ना, आपको बहुत धीरे धीरे से अपना वर्क डन करना है। तो ये है आपका पहला लॉजिक जो आपको अभी याद रखना है, ठीक है। अब हम बात करते हैं अगले में Electric potential की। तो Electric potential में और इस चीज़ में जो भी आपने पढ़ा इसमें कोई बहुत ख़ास डिफरेंस नहीं है बेटा। सो Electric potential आपको क्या बोलता है, इसकी डेफिनेशन भी देखिए। Electric potential जब भी हम बोलते हैं हमें देखना होता है, तो पिछली बार क्या हो रहा था, पिछली बार आपका ये सोर्स चार्ज इधर था, आपका ये जो टेस्ट चार्ज था क्यू नॉट वो इधर था। लेकिन इस बार उसने क्या बोला है, अगर ये अमाउंट ऑफ वर्क डन ही होता है अभी भी in moving a unit positive charge from infinity. हाँ, इस बार इसने क्या बोला है, ये जो हमारा टेस्ट चार्ज है इस बार अगर मैं इसको बहुत दूर कर दूं, बहुत दूर कर दूं, यानी एक infinity पोजीशन पे कर दूं, और फिर अगर मुझे इसको उठाने के लिए, अगर मुझे इसको उठाने के लिए किसी दूसरे पॉइंट पे लाना पड़ रहा है, तो उस फोर्स को यानी उस वर्क डन को हम बोलते हैं Electric potential, ठीक है। तो Electric potential आपने भी समझा, Electric potential हुआ क्या, Electric potential आपका हुआ जब भी आप अमाउंट ऑफ वर्क डन करते हैं in moving a unit positive charge from infinity to a particular point B, ठीक है। So just like your previous thing कि ये अगर ए में था, ये बी में आपको लाना है, लेट से ये ओ है, लेकिन इस बार ये चार्ज infinity पे है, बहुत दूर है। तो अगर ये बहुत दूर है तो जो इसका पोटेंशियल होगा इस पर्टिकुलर पॉइंट का, ए का, वो हो जाता है ज़ीरो। अब उसके ज़ीरो होने से क्या होता है, अभी आपने पढ़ा था कि V B minus V A जो होता है वो वर्क डन होता है ए से बी नाले में, और यहाँ पे क्या होगा, आप infinity से किसी पॉइंट बी पे लेके आ रहे हो, इसी यूनिट चार्ज को लेके आ रहे हो। अब इसका वैल्यू अगर ज़ीरो हो जाएगा तो at last potential at point B जो आपको मिलेगा वो मिलेगा work done in bringing a charge from A to B where your A is at infinity and you are bringing it towards B divided by that unit charge. Got it? और इस VB को फर्दर मैं V से अगर डिनोट करूं तो ये मेरे पास आ गया वर्क डन अपॉन चार्ज, ठीक है।
तो यहाँ तक तो कोई चैलेंज होना ही नहीं चाहिए। सो, अब मैं अगर वोल्ट की तरफ देखूँ, यहाँ पे जो हमारा पोटेंशियल हो गया, अब ये आपने बोला ये work done upon unit charge हो गया। अब मैं इसकी अगर यूनिट पे जाऊँ, मैं इसकी यूनिट पे डिस्कस कर रहा हूँ, तो unit is very simple, work done is joule and Q naught is your charge, ठीक है। तो ये आपका बन जाता है जूल पर कूलम, ठीक है। और या इसको इन फ्यूचर आप वोल्ट से भी डिनोट करेंगे, ये ध्यान रखिएगा। अब अगर सर हम इसकी डायमेंशन पे जाएं, ठीक है, अगर आप इसकी डायमेंशन को भी चेक करना चाहते हैं तो डायमेंशन भी देखिए बेटा, डायमेंशन में आपको क्या करना होता है, ये जो पोटेंशियल होगा, वर्क डन क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, और ये आपका क्या है यहाँ पे, Q naught is a charge here, ठीक है। तो फोर्स का मुझे पता है M L T minus two होता है, और जो डिस्प्लेसमेंट यानी डिस्टेंस होता है वो लेंथ से रिप्रेजेंट होता है। जो आपका करंट होता है वो क्या होता है, चार्ज पर यूनिट टाइम, और यही चार्ज हमें यहाँ पे चाहिए। करंट होता है एम्पेयर, और ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो 80 हो जाएगा। तो जो हमारा चार्ज का होता है वो बनता है यहाँ पे 80, ठीक है। और जब मैं इन्हें यहाँ पे रीअरेंज करूँगा तो ये बनेगा एम एल टू, टी ऊपर गया तो माइनस का हो जाएगा, माइनस का 3, और यहाँ ए फॉर एम्पेयर ऐसे ही रहने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा इसको मैं जूम आउट करूँ, ठीक है, तो आपको ये समझ में आ रहा होगा क्या चल रहा है यहाँ पे। थोड़ा सा जूम आउट कर देते हैं, ठीक है। तो ये आपका जो प्रॉपर आपने देखा है एम एल टी है ना, तो ये आपकी यूनिट भी आपको समझ में आई होगी। तो आप इसको नोट करके लिख लीजिए। मैं थोड़ा सा स्क्रीन को फर्दर आगे कंटिन्यूएशन में बढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ तक कोई चैलेंज तो नहीं है यार। तो अब यहाँ पे इतना सब कुछ देखने के बाद अब आपको एक चीज़ क्लियर होगा कि Electric Potential जो कोई चीज़ है ये एज सच कोई भी खास चीज़ नहीं है, ये कोई एज सच स्पेशल चीज़ नहीं है, ये हमने खुद ही एक डिफाइन किया है। बस हमें किसी electric field में क्या करना पड़ रहा है, हम पोटेंशियल देख रहे हैं उस पर्टिकुलर पॉइंट पे। तो ये कुछ भी नहीं है बेसिकली यार, आप बस ये ध्यान रखना आप कितना वर्क डन कर रहे हो, that is the important thing, ठीक है। तो वर्क डन एक यूनिट चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में लाने के लिए ही ये सारा स्टडी हुआ है। सो होपफुली आपको समझ में आया होगा। अब हम पोटेंशियल की कुछ डेरिवेशंस देखेंगे अगले वीडियो से। Till then good bye.